सभी यूटूब देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार सत्ते ही है सचकी जीट चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपको अंजीर के दूद से सक्ती वर्दक सरीर को कैशे बनाया जाए यह बताएंगे यह नुश्का बच्चों, बड़ों और बुजरगों के लिए तो बहुत ही लाबदायक होता है तो सुरू करते हैं नुश्का क्या है रोजाना केवल दो तिन सुखे अच्छी क्वालिटी के अंजीर खाकर उपर से डाइसोगराम दूद में मिश्री मिलाकर पिना अत्यंत ही सक्तिवर्दक होता है लगातार दो तीन सब्ता तक आप इसका प्रियोग कर सकते हैं इस से कब्ज और खून की खराबी दूर होती है क्योंकि अंजीर कब्ज ना सक, पित ना सक, रक्त रोग, निवारक, वायू विकार दूर करने वाला है इसके सेवन चे सरीर में अमेशा थकावट शी मैसूस होना, नींद शी बनी रहना, किसी काम में मन नहीं लगना इन सभी समश्याओं में लाबदायक होता है अंजीर खून बढ़ाता है, बलगम निकालता है, रंग निखारता है दमा, छै रोग में, कप की उत्पती रोगने, तथा सकती समर्धन के लिए अंजीर का शेवन बहुत ही लाबदायक होता है इसकी गुणोता के कारण सभी अंजीर को बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं कमजोर दांत वालों को चाहिए कि इन सुखे अंजीरों को थोड़े से पानी में रात भर बिगो कर छोड़ दें पानी इतना ही डाला जाए कि जिससे ये अंजीर अपनी अंदर सोसित जजब कर लें और पात्र में अतिरिक्त पानी ने बच सकें पानी पीकर ये अंजीर फूल जाएंगे और ताज़ा अंजीर के समान मर्दू हो जाएंगे दो तीन अंजीर प्राते बिगोकर रात में खाने से और रात के बिगोए प्राते खाने से हर प्रकार की बवाशिर दूर हो जाती है इसके लिए निरंतर एक महिने तक इसका शेवन करना चाहिए दो अकरोट की गीरियां चार बदाम की गीरियां रात को पानी में बिगोई वी तथा साथ नगमुन का बीज निकाली हुई इन तीनों को रोजाना सुबह खूब चबा चबा कर या पीस कर खाने और उपर से डाइसो ग्राम मिश्री मिला हुआ दूद पीने से वर्धों की सारारिक और मानशिक सक्ती में बहुत ही ज़्यादा वर्धी होती है सरदियों में तीन महीने तक लगातार शेवन करने से बुजर्ग लोगों में भी जवानों जैसा जोस आ जाता है यदि कब्ज हो तो इसी नाश्ते में दो तीन अंजीर भी मिला सकते हैं मदु में है यानि सुगर के रोगी इनका प्रियोग ने करें बाकी सबी इसका प्रियोग कर सकते हैं बहुत ही अच्छा सक्ति साली वग लाबदा एक नुस्का है आप इसका प्रियोग करें आपको बहुत ही ज़्यादा लाब मिलेगा इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है बहुत ही बलवर्दक चीज है आप अंजीर और अंजीर के दूद या सिधे अंजीर भी खा सकते हैं तो आपको मेरा नुस्का पसंद आया होगा इसी के साथ आपका ज़्यादा वक्त नह लेते हुए अब मैं आपसे विदा चाहूंगा आपने अपना किमती समय मेरा वीडियो देखने के लिए दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद